नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्था की ओर से आयोजित भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत संस्कृत साहित्य के अंतर्गत सुखनासोपदेश की इस कक्षा में मैं सतीश नौटियाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, आज हम पढ़ेंगे सुखनासोपदेश का यौवन स्वभाव अध्याय। सुखनासोपदेश महाकवि बाणभट्ट की कादम्बरी रचना से उद्धृत एक छोटा सा अंश है, जिसमें जो तारापीड़ हैं, उनके जो मंत्री हैं शुकनास, वो अपने शिष्य को या होने वाले राजा को जो चंद्रापीड़ हैं उनको उपदेश दे रहे हैं। उस उपदेश का यह छोटा सा अंश है, यौवन स्वभाव, यानी कि युवा अवस्था में कैसा उसका स्वभाव होता है, किस प्रकार वह जीता है, कैसी उसकी मनोस्थिति होती है, इस दशा का वह वर्णन करते हैं। चंद्रापीड़ होने वाले राजा हैं कादम्बरी के अंतर्गत जो उज्जैनी के राजा हैं तारापीड़, उनके पुत्र हैं और वो बूढ़े हो गए हैं। अब वो वानप्रस्थ आश्रम की ओर जाना चाहते हैं, तो अपना जो सारा राज्य है अपने पुत्र के हाथों सौंपना चाहते हैं। जब वह चंद्रापीड़ के राज्याभिषेक की अब तैयारियां चल रही हैं, तो उस विषय में वो आगे कहते हैं, एवं समतिक्रामत्सु दिवसेषु राजा चंद्रापीडस्य यौवराज्याभिषेकं चिकीर्षु प्रतिहारानुपकरण संभार संग्रहम संग्रहार्थम आदिदेशः समुपस्थित यौवराज्याभिषेकंच तम कदाचित दर्शनार्थम आगतम आरूढ़म विनयमपि विनीततरम इच्छन् कर्तुम शुकनासः सविस्तरम उवाच। इस प्रकार वह जो उज्जैनी राज्य है वो चल रही थी और तारापीड़ अपने पुत्र को चंद्रापीड़ को युवराज पद पर स्थापित करना चाहते हैं। उस विषय में उसकी युवराज अभिषेक की इच्छा हुई और वह कह रहे हैं कि प्रतिहारानुपकरण संभार संग्रहार्थम आदिदेशा, जो उनके प्रतिहारी हैं, उनके राज्य में जो काम करने वाले कर्मचारी हैं, उनको आदेश दिया गया है कि राजा चंद्रापीड़ के लिए जो युवराज पद पे जो आसिक्त होने वाले हैं, उस अभिषेक की तैयारी के लिए सामग्री इकट्ठी करने के लिए उनको बोला गया है। अभिषेक के लिए जो सामग्री होती है, जगह जगह से जल मंगाया जाता है, तीर्थ स्थानों से जो जल आता है, उसमें जो भी सामग्री आती है उसके लिए उनको आदेश दिया गया है। समुपस्थित यौवराज्याभिषेकंच तम कदाचित दर्शनार्थम आगतम आरूढ़म विनयमपि। जो चंद्रापीड़ हैं वह अपने जो पिता हैं तारापीड़, उनके राज्य में जो अमात्य थे शुकनास, वो बूढ़े हो गए हैं, वो अब वहाँ नहीं हैं, एक प्रकार से वो रिटायर हो गए हैं। तो जब वो रिटायर हो गए हैं तो वो उनके राज्य में नहीं हैं, वो इसका मतलब है वो अपने घर में हैं।
तो चंद्रापीड़ वहाँ जाते हैं उनसे कुछ शिक्षा दीक्षा लेने के लिए, उनका अनुभव लेने के लिए। जो पहले से ही विनय है, विनय पर आरूढ़ हैं चंद्रापीड़, उन्होंने अपनी शिक्षा दीक्षा ग्रहण कर ली है और शिक्षा दीक्षा ग्रहण करने के बाद भी विनीत हैं, उस पर भी विनीत तरम इच्छन कर तुम सुकनासः सविस्तरम उवाच, और भी विनीत होने की इच्छा में वह उनके पास जाते हैं। इसमें कुछ सामासिक पद आए हैं, जैसे युवराज्याभिषेकम, युवराजस्य अभिषेकः, युवराज्याभिषेकम तम इति षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर है। समुपस्थित युवराज्याभिषेकम, युवराजस्य अभिषेकः, युवराज्याभिषेकः इति यहाँ भी षष्ठी तत्पुरुष समास है। समुपस्थित युवराज्याभिषेकः यस्य सा समुपस्थित युवराज्याभिषेकः तम समुपस्थित युवराज्याभिषेकम इति बहुव्रीहि समास यहाँ पर है। आरूढ़ विनयम, आरूढ़ः विनयः यम सा आरूढ़ विनयः, जो आरूढ़ पर विनय है, जिसका विनय आरूढ़ है, तम इति बहुव्रीहि समास यहाँ पर है। एक संधिपद आया है समुपस्थित युवराज्याभिषेकंच, समुपस्थित युवराज्याभिषेकम च। यहाँ पर पर सवर्ण संधि होती है, अनुस्वार से यही पर सवर्ण। आगे कहते हैं जब चंद्रापीड़ सुकनास के पास पहुँच गए हैं तो सुकनास बूढ़े हो गए हैं, उनके पास अनुभव का बहुत सारा भंडार है। तो वो चंद्रापीड़ से कहते हैं, तात चंद्रापीड़ विदित वेदितव्यस्य अधीत सर्वशास्त्रस्य ते नाल्पम अपि उपदेष्टव्यम अस्ति। कि तात चंद्रापीड़, यद्यपि तुमने विदित वेदितव्यस्य सारे शास्त्रों को पढ़ लिया है, अधीत सर्वशास्त्रस्य, तुम्हें कुछ भी आदेश देने की या उपदेश देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तुमने सारे शास्त्रों को पढ़ लिया है और तुम्हें सब कुछ आता है, तुम विनीत हो, तुम इस राज्य को चला सकते हैं, इसमें निपुण हैं। यद्यपि सभी कुछ सारे शास्त्र आपने पढ़ लिए हैं, तथापि केवलंच निसर्गत एव अभानुभेद्य अरत्नालोको छेद्यम अप्रदीप प्रभापनेयम अतिगहनम तमो यौवन प्रभम। ये जो युवा अवस्था है, इसके आते ही सारा ज्ञान धूमिल हो जाता है, क्योंकि आपने सारे शास्त्र पढ़े हैं तो वो आपकी शिक्षा दीक्षा हुई, लेकिन जैसे ही यह युवा अवस्था आपके पास आती है तो जितना भी आपने ज्ञान ग्रहण किया है वो उसके अंधकार में डूब जाता है। इसलिए वो अपने अनुभवों को उनके साथ साझा करना चाह रहे हैं। अपरिण समो दारुणो लक्ष्मी मदा। तो ये जो यौवन प्रभाव है, ये जो युवा अवस्था की जो प्रभाव आदमी पर होता है वो कैसे होता है, उसके विषय में सुकनास कह रहे हैं कि अभानुभेद्यम अरत्ना लोकोच्छेद्यम। अभानुभेद्यम यानी कि भानुना भेद्यम, जो सामान्य अंधकार होता है वह रात्रि के बाद बीत जाता है, सुबह सूर्य उदय होता है और भानु के भेद्य से वह दूर किया जाता है, यानी कि सूर्य के प्रकाश से सारा अंधकार दूर किया जाता है। लेकिन ये जो युवा अवस्था का जो युवा का जो प्रभाव आप पे होता है, जवानी का जो जोश होता है, उसमें जब आदमी अंधकार में चला जाता है तो अभानुभेद्यम है, वह सूर्य के प्रभाव से या सूर्य के ताप से या सूर्य की धवलता से, सूर्य के उजाले से वह दूर नहीं होता है। अरत्ना लोकोच्छेद्यम, जो रत्न है, माणिक्य है, सोना, चांदी, हीरा, जेवरात जो भी हैं, उनसे जो प्रभा निकलती है, उनका जो प्रकाश है, जो आलोक है, वह भी उस अंधकार को दूर नहीं कर सकता है। सामान्यतः अंधकार में जब हम ऐसे गहनों को रखते हैं तो वो चमकते हैं, लेकिन युवा अवस्था में जो अंधकार आता है वह इन सब रत्नों से भी दूर नहीं होता है। अप्रदीप प्रभापनेयम अति गहनम, किसी दिए से, किसी दिए के उजाले से भी वह दूर नहीं किया जाता है। अति गहनम तमो यौवन प्रभवम, यह जो यौवन प्रभाव है वह अति गहन है, बहुत ही अंधकारमय होता है। और ऊपर से अपरिणमोपशमो दारुणो लक्ष्मी मदः, जो अपरिणोपशम दारुणो लक्ष्मी मदः है, जो लक्ष्मी का मद है, एक तो युवा अवस्था आपकी आ रही है, ऊपर से उसमें जो लक्ष्मी का मद है, आप राज्याभिषेक होने वाले हैं, आपका राज्याभिषेक होने वाला है, और आपको जो लक्ष्मी का वहाँ पर प्रभाव मिलेगा, आपको धन धान्य की किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। तो उसमें जो लक्ष्मी का मद होगा, उसका जो अहंकार आपको होगा, वो उसमें और आग में घी डालने का काम वह करेगा। कष्टम अंजन वर्ति साध्यम ऐश्वर्य तिमिरांधत्वम अशिश्रोपचार हार्यो अति तीव्रो दर्पदाह ज्वरोष्मा। कष्टम अंजन वर्ति साध्यम अपरम ऐश्वर्य तिमिरांधत्वम, यह जो ऐश्वर्य आपको मिलेगा, जब आप राजा हो जाएंगे तो आपके पास बहुत सारा ऐश्वर्य प्राप्त होगा, तो जो आपको उस ऐश्वर्य से जो है तिमिरांधत्व का रोग हो जाता है। जब किसी युवराज को या कोई नया युवा अवस्था है, एक तो उसको राजा बना दिया जा रहा है, ऊपर से उसके पास इस, इतनी सारी लक्ष्मी की संपत्ति होगी, उसके पास बहुत सारा धन दौलत होगा, ये जो ऐश्वर्य उसको मिलता है उससे जो अंधकार उत्पन्न होता है, एक तिमिरांधत्व उसको रोग हो जाता है। तिमिरांधत्व रोग सामान्यतः गाँव में या प्राचीन भारत या परंपरा में उसको कहा जाता है रतौंधी का योग। तो जो रतौंधी का योग होता था वो अंजन साध्य होता था, उसको अंजन से ठीक किया जाता था, यानी कि जो अंजन वर्ती साध्य है, सामान्यतः जो पीतल के जो धातु होती है उससे रगड़ने पर उनको उस पर सिक्के घिसने से जो काला जो अंजन निकाला जाता है, आज के समय में उसको काजल कह सकते हैं। तो जब आँखों का रोग आदमी को हो जाता था, उसको सामान्यतः दिखाई नहीं देता है, तो वह काजल उसको लगाने से उसका जो है किसी सलाका से उसकी आंखों में लगाने से उसका रोग खत्म हो जाता था। लेकिन ये जो ऐश्वर्य का तिमिरांधत्व है, यह जो रतौंधी का रोग आदमी को युवावस्था में लग जाता है, वह उस अंजनवर्ती साध्यम है, अनंजनवर्ती साध्यम है, क्योंकि वह उससे भी साफ नहीं होता है। वो जो दवा उसके लिए बनाई गई है वह भी उसके लिए कष्टम है, वो भी उसको साफ नहीं कर पाता है। अशिशिरोपचार हार्य अति तीव्रो दर्पदाह ज्वरोष्म, यह जो सामान्य ज्वर होता है और उसके लिए किसी ठंडी वस्तु का या चंदन का लेप करने से, ठंडी पट्टी करने से वो जो आदमी का सामान्य बुखार उठ जाता है। लेकिन ये जो ऐश्वर्य का जो ज्वर है, ऐश्वर्य से जो मिलने वाला है, धन से जो आपको ज्वर आने वाला है, उससे जो उष्णता आती है वह अति तीव्र होती है। वो दर्पदाह जो अभिमान का जो ज्वर आदमी को आ जाता है वह कभी शांत नहीं होने वाली होती है। सततम मूल मंत्र गम्यो विषमो विषय विष स्वाद मोहा।
विषय विषय स्वाद जो विषय रूपी का जो विष आपको लग जाएगा, जब विषय रूपी विष आप चख लेंगे, उससे जो मोह, जो ईर्ष्या, जो मूर्छा आपकी उत्पन्न होगी, वह विष का काम करेगा। तो जो सामान्य विष है, उस विष को निवारण के लिए शास्त्रों में मूल मंत्र आदि हैं। प्राचीन परंपरा में आप देखेंगे तो सांप के काटने से या बिच्छू के डंक के लिए बहुत सारे मंत्रों का या मूल मंत्रों का उसमें उसके द्वारा शमन किया जाता है। लेकिन यह जो ऐश्वर्य आपको मिलने वाला है, यह जो जवानी का जो प्रभाव है और लक्ष्मी का जो मद है, इससे जो विषय, जो आपकी जो आसक्ति हो जाएगी विषयों में, सांसारिक विषय में जो काम वासना है और आपके राज्य में जो आपके सुख भोगने की जितनी सारी वस्तुएँ हैं, उसका जब आपको विष चढ़ जाएगा, उससे जो मूर्छा मिलेगी, तो वह किसी मूल मंत्र से शम्य नहीं होने वाला है, वह किसी मूल मंत्र से दूर नहीं हो सकता है। नित्यम स्नान शौच वद्यो बलवान राग मलावलेपः। सामान्यतः जब राग मलावलेपः, हमारे किसी वस्त्र में या हम पर कोई गंदगी लग जाती है, कोई कीचड़ लग जाता है, कोई अशिष्ट वस्तु लग जाती है, तो उसको हम साफ करने के लिए स्नान करते हैं। तो स्नान सामान्यतः जो गंदगी है उसको साफ करता है, लेकिन ये जो लक्ष्मी का जो है, लक्ष्मी द्वारा लगाया गया जो राग है, यह इसके द्वारा जो उत्पन्न जो अहंकार है, वह किसी स्नान से दूर नहीं होने वाला है। नित्यम स्नान शौच वद्यो बलवान, यह किसी स्नान से साफ नहीं होने वाला है। रागमला वलेपा, ये जो राग उसने लगाया है, लक्ष्मी ने जो राग लगाया है, युवा अवस्था ने जो आपको जो राग लगाया है, धन धान्य और ऐश्वर्य ने जो आपको राग लगाया है, वह किसी भी स्नान से दूर नहीं किया जा सकता है। ऐसा सुखनास अपने होने वाले राजा को, जो चंद्रापीड़ हैं, उनको ऐसा अपना अनुभव बता रहे हैं, जो उन्होंने आज तक अपने राज्य में देखा है, अपने समय के राज्यों राजाओं में देखा है, किस प्रकार वो आते हैं, कैसी इस राजनीति को चलाते हैं। अजस्रम अक्षपावसान प्रबोधा घोरा च राज्य सुख सन्निपात निद्रा भवती इति इत्यता विस्तरेण विस्तरेण अभिधीयसे। राज्य सुख सन्निपात निद्रा भवती इति, राज्य सुख सन्निपात निद्रा, सन्निपात निद्रा भवती, सन्निपात निद्रा वह निद्रा है जो कभी समाप्त नहीं होने वाली है। सामान्यतः अजस्रम अक्षपावसान प्रबोधा, जो सामान्य निद्रा है वो जब रात को हम सोते हैं तो सुबह टूट जाती है, सुबह सो रहे हैं तो शाम तक टूट जाएगी, एक दो घंटे या चार घंटे छः घंटे में हमारी नींद टूट जाती है। लेकिन राज्य सुख सन्निपात निद्रा घोराज, वह बहुत घोर है, वह कभी नहीं टूटने वाली ऐसी निद्रा है जो इंसान को वहीं समाप्ति होने तक या बहुत लंबे देर तक उसकी निद्रा उसी में वो सोया रहता है। जो राज्य की जो सुख उसको मिलने वाले हैं, जो ऐश्वर्य मिलने वाला है, जो उसके पास बहुत सारा धन उसको इकट्ठा मिलने वाला है, उसकी युवा अवस्था है, उसमें जो उसको जो धन धान्य मिलेगा, उससे जो उसके भोग से जो उसको निद्रा आएगी, जब वो सांसारिक विषयों का भोग कर रहा होगा, उसके बाद जो उसकी निद्रा आएगी, वो सन्निपात निद्रा है, वह कभी नहीं टूटने वाली निद्रा है, यानी कि बहुत देर तक चलने वाली निद्रा है, जो लक्ष्मी के मद और यौवन के मद का वर्णन उसमें बताते हैं। इत्यता विस्तरेण अभिधीयसे। इस प्रकार सुखनास विस्तार से इन विषयों का वर्णन करते हुए आने वाले राजा चंद्रापीड़ को यह उपदेश दे रहे हैं। इसमें सामासिक पद आए हैं, विदित वेदितव्यस्य, विदितम वेदितव्यम येन सा इति बहुव्रीहि समासः, तस्य विदित वेदितव्यस्य। अधीत सर्वशास्त्रस्य, अधीतानि सर्वशास्त्राणि येन सा इति बहुव्रीहि समासः, तस्य अधीत सर्वशास्त्रस्य। अभानुभेद्यम, भानुना भेद्यम भानुभेद्यम इति तृतीय तत्पुरुष यहाँ पर है, जो भानु के द्वारा भेद्य जा किया जा सके। न भानुभेद्यम अभानुभेद्यम, जो भानुभेद्य नहीं है, जो सूर्य के द्वारा जिसको दूर नहीं किया जा सकता है, यहाँ पर नया तत्पुरुष समास होता है। अरत्नालोकोच्छेद्यम, रत्ना नाम आलोकः रत्नालोकः, रत्नों के से जो आलोक जो प्रकाश होता है वह रत्नालोक है इति षष्ठी तत्पुरुष यहाँ पर समास है। रत्नालोकेन उच्छेद्यम रत्नालोकोच्छेद्यम, रत्न से जो आलोक है जो प्रकाश है उससे जो उच्छेद्य है वह तृतीय तत्पुरुष समास में आया है। और जो रत्न से नहीं छेदा जा सकता है, रत्न से जो दूर नहीं किया जा सकता है, रत्न से जो भेद्य नहीं है, अरत्नालोकोच्छेद्यम इति यहाँ पर भी नए तत्पुरुष समास है। अप्रदीप प्रभापनेयम प्रदीपस्य प्रभा प्रदीप प्रभा इति तत् षष्ठी तत्पुरुष समास। प्रदीप प्रभया अपनेयम प्रदीप प्रभापनेयम इति तृतीय तत्पुरुषः। न प्रदीप प्रभापनेयम अप्रदीप प्रभापनेयम इति नय तत्पुरुष समास। जो प्रदीप से दूर होता है वह तृतीय तत्पुरुष समास में आया है। जो प्रदीप से जो दीप है उसके उजाले से जो दूर नहीं किया जा सकता है, न प्रदीपा प्रभापनेयम, जो प्रदीप की आभा या प्रभा से दूर नहीं किया जा सकता है इति नय तत्पुरुष समासा। अक्षपावसान प्रबोधा, छपायाः अवसानम छपावसानम इति षष्ठी तत्पुरुषः। नास्ति छपावसाने प्रभा प्रबोधा यस्यां सा अक्षपावसान प्रबोधा इति बहुव्रीहि समासः। यहाँ पर कुछ संधिपद आए हैं। नाल्प्यमपि उपदेष्टव्यम न अल्पम अपि उपदेष्टव्यम, नाल्पम यहाँ पर दीर्घ संधि है और मपि उपदेष्टव्यम यहाँ पर यण संधि होती है। एवा भानुभेद्यम एव अभानुभेद्यम यहाँ पर दीर्घ संधि है। अशिशिरोपचार हार्य अति तीव्रो, अशिशिरोपचार हार्य अति तीव्रः। यहाँ पर अलंकार के कुछ शब्द आए हैं। तात इत्यादि वाक्य में काव्यलिंग अलंकार है। तत्र उपदेष्टव्यत्वाभावं परति विदित वेदितव्यस्य अधीत सर्वशास्त्रस्य इति पदद्वयस्य अर्थस्य हेतोः वर्णनात् काव्यलिंगम तथा ही तल्लक्षणम। उसका जो लक्षण है साहित्य दर्पणकार ने दिया है, हेतोर्वाक्य पदार्थत्वे काव्यलिंगम निगद्यते इति। आगे कहते हैं कि जब उन्होंने चंद्रापीड़ को उपदेश दे रहे हैं सुकनास, जो उनके पहले राज्य में उनके पिता के राज्याश्रय में वहाँ पर मंत्री रहे हैं, उनके अमात्य थे, तो उन्होंने लक्ष्मी का मद आने से क्या उनको नुकसान होने वाला है, कैसे उनकी युवावस्था रहेगी, उसके विषय में वो आगे कह रहे हैं। गर्भे स्वरत्वम अभिनव यौवनत्वम अप्रतिम रूपत्वम अमानुष शक्तित्वंच इति महतीयम खलु अनर्थ परंपरा सर्वा। जो गर्भेश्वरत्व है, अभिनव यौवनत्व है, अप्रतिम रूपत्व है, अमानुष शक्तित्व है, यह बहुत अनर्थ की परंपरा है। गर्भेश्वरत्व है जिसको गर्भ से ही, जिसको जन्म से ही प्रभुत्व मिल जाता है, यानी कि जो राजा का पुत्र है, जो राज्याश्रय में पैदा हो रहा है, जो राजा के घर में पैदा हो रहा है, एक तो उसको, एक तो उसके पास वो हो कि जो राजा के घर में पैदा हो गया है, अभिनव यौवनत्व, ऊपर से जवानी हो, युवावस्था का जोश हो, अप्रतिम रूपत्व, ऊपर से उसको अधिक रूप मिला हो, अप्रतिम रूप, बहुत ही ज़्यादा वह रूपवान व्यक्ति है। अमानुष शक्ति, ऐसी शक्ति जो मनुष्य के बस में सामान्यता नहीं होती है, अमानुष शक्ति को प्राप्त कर लेता है, बहुत शक्तिशाली हो जाता है उस लक्ष्मी के द्वारा। तो यह महतीयम खलु अनर्थ परंपरा, यह चारों ही अनर्थ परंपरा की जड़ है। अभिनया नाम एक एकम अपेशा मायतनम किमुत समवायः यौवनारंभे च प्रायः शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मलापि कालुष्यम उपयाति बुद्धि। अभिनया नाम एक एकम, यह जो गर्भेश्वरत्व है, गर्भ से उसको रा, राज्य मिल गया है, गर्भ से वो जो राज्य के घर में आ गया है, इस प्रकार के ये जो चार उन्होंने बताए हैं, अभिनव यौवन है, नया नया उसकी जवानी अवस्था है, ये एक एक करके अभिनयों का जड़ है। जो गर्भेश्वरत्व है, अभिनव यौवनत्व है, अप्रतिम रूपत्व है और अमानुष शक्तित्व है, ये एक एक ही अभिनयों की जड़ है। अभिनय उससे आ जाता है, वह विनयशील नहीं रहता है। अपेशाम आयतनम किमुत समवाया, सोचिए जब ये सारी चीज़ें ही एक व्यक्ति के पास हों तो फिर उसका क्या कहना है। अगर एक व्यक्ति, व्यक्ति के पास एक भी चीज़ आ जाए तो वह अनर्थ परंपरा है, वह अनर्थ को जन्म देता है या वह बहुत कुछ गड़बड़ करने वाला है। लेकिन जिसके पास यह चारों चीज़ें आ गई हों तो वो कितना कुछ गड़बड़ कर सकता है हमारे सिस्टम में रह के, वो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। यौवनारंभे च प्रायः शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मलापि कालुष्यम उपयाति बुद्धि। यौवनारंभे, यौवन के आरंभ में प्रायः जब विद्यार्थी अपने गुरुकुल से शिक्षा दीक्षा करके जाता था, उसने अपने बाल्यकाल में जो जितनी सारी शिक्षाएं ली हैं यौवन के प्रारंभ में, तो वह शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मलापि, वह जो उसकी बुद्धि है वह शास्त्र जल से प्रक्षालित की गई है, शास्त्रों के जल से। एक प्रकार से वह शास्त्र का ज्ञाता है, वह उसको बहुत सारी चीज़ें आती हैं, वह शास्त्र को जानता है, उसकी बुद्धि जो है बिल्कुल निर्मल है। लेकिन जैसे ही उसका यौवन प्रारंभ होता है तो वह बुद्धि भी कालुष्य को चली जाती है, वह उस बुद्धि में भी कलुषता आ जाती है, उसमें भी दोष आने लग जाते हैं। यानी कि जो युवा अवस्था से पहले उसको जो जानकारियाँ थी, जो शास्त्र वो जानता था, वो सारी उसके पास तो हैं, लेकिन युवा अवस्था ने उसके अंदर ऐसा जो जोश भर दिया है, उस लक्ष्मी के मद ने उसके अंदर जो जोश भर दिया है, वो सारी चीज़ें जब उसको मिल जाती हैं तो उसकी जो बुद्धि है वो कहीं घास चरने एक प्रकार से चली जाती है, उसके पास वह बुद्धि कालुष्यम उपयाति। अनुचित धवलतापि सरागे वो भवति यूनाम दृष्टि। जो युवाओं की दृष्टि है, अनुजित धवलता भी सरागेव, जो राग से युक्त है, उसकी युवाओं की जो दृष्टि है वो राग से युक्त हो जाती है अनुजित धवलता भी छोड़े बिना। जो उस आँखों में सामान्यतः जो धवलता होती है, जो उज्ज्वलता होती है, वह उसको छोड़े बिना भी उसको वो दूर कर लेता है। यानी कि सामान्य उसकी दृष्टि है, वो जो देख रहा है, हम जो आपस में देख रहे हैं, हमारी जो देखने की जो इच्छा शक्ति होती है, जहाँ तक हम देख सकते हैं, हम संसार को या समाज को अपनी नज़र से देख रहे हैं, वो हमारी स्वच्छ धवल दृष्टि होती है। लेकिन जैसी युवा अवस्था आ जाती है तो उसकी दृष्टि में थोड़ा सा विकार आ जाता है। एक तो युवा अवस्था का, और उन्होंने तो पहले ही कह दिया है आपके पास तो चारों चीज़ अगर होने को हो जिसके पास, तो उसकी क्या दृष्टि होगी, उसको आप समझ सकते हैं। अपहरति च वात्येव शुष्क पत्रम समुद्भूत रजो भ्रांति अतिदूरम आत्मेच्छया यौवन समये पुरुषम प्रकृति। अपहरति च वात्येव शुष्क पत्रम, जैसे वात्या आती है, हवा आती है और उसमें जो सूखे पत्ते होते हैं वह दूर चले जाते हैं, वह उड़ते हैं। समुद्भूत रजो भ्रांति, जिस प्रकार से हवा जब चलती है तो उसमें जो हवा से जो हवा के जो घूर्णन होता है, हवा जब चलती है तो उसमें जो रेत है या उसमें जो बालू है वो बिल्कुल गोल गोल घूमने लग जाती है। तो आत्मेच्छया यौवन समय पुरुषम प्रकृति, तो युवा के समय भी प्रकृति पुरुष को इसी प्रकार दूर ले जाती है, इसी प्रकार उसको घुमाती है, जबकि वो शुष्क पत्र और वो बालू सोचती है कि हम आसमान में उड़ने लग गए हैं, जबकि ऐसा नहीं है। इसी प्रकार यौवन समय में भी पुरुष ऐसा उड़ने लग जाता है और वो सोचता है कि आगे भी इसी प्रकार वो उड़ेगा, लेकिन उसको प्रकृति उड़ा रही है, उसको जो सिस्टम है, अभी उसके पास जो धन धन दौलत है उसके बस में वह उड़ रहा है, वह इस चीज़ को नहीं जानता है। तो प्रिय शिक्षार्थियों, अभी तक हमने जाना है कि जो युवराज्याभिषेक उनका होने वाला है चंद्रापीड़ का, उसमें उनके जो पूर्व आमात्य हैं, उनके पिता के राज्याश्रय में जो रहे हैं सुखनास, उनके द्वारा उनको उपदेश दिया जा रहा है। वो उनके घर पे उनसे मिलने गए हुए हैं अपने अभिषेक से पूर्व, आगे उनका अभिषेक होने वाला है। तो उससे पूर्व वो जितना भी उनसे ज्ञान लेना चाहते हैं, उनकी जो उनका जो अनुभव है, उस अनुभव से अपने को आपको परिपक्वता पाना चाहते हैं, उसमें जो मैच्योरिटी आने वाली है उसके लिए वह उनके पास गए हैं। उसमें उन्होंने अभी तक हम इस पार्ट में यह समझे हैं कि युवा अवस्था के आने से क्या-क्या हानियाँ होती हैं और किस प्रकार का युवा अवस्था आता है, किस तरीके से वो जो चार युवा अवस्था के जो चार बिंदु उन्होंने मुख्य बताए हैं, बचपन से जिसमें प्रभुता ईश्वरता जिसको मिल जाए और अप्रतिम रूप जिसको मिल जाए, युवावस्था जिसको मिल जाए, अमानुष शक्ति जिसको मिल जाए, तो वह किस प्रकार वह एक उस यौवन के मद में किस प्रकार अपने आप को बर्बाद कर सकता है और युवा किस प्रकार से इससे निकलने के लिए तत्पर हो सकता है, उसके लिए आगे आगे के पार्ट में हम पढ़ेंगे। धन्यवाद।